प्रणाम दोस्तों, आप देख रहे हैं Deepak Pharmacy, मेरा नाम है अंकित। आज मैं बात करने जा रहा हूँ Gas की कब्ज की समस्या के बारे में, जो हमेशा बूढ़े लोग को ही नहीं, ज़रूरी नहीं कि बूढ़े लोग को ही हो, ये जवान लोग को भी होता है, बच्चों को भी हो जाता है। तो इससे बचा कैसे जाए, बचा कैसे जाए सारा चीज़ का मैं आज बताऊंगा। अगर आपने ईमानदारी से पाँच मिनट मेरे को दे दिया, सिर्फ पाँच मिनट आपसे मांग रहा हूँ, तो आज आप कब्ज कब्ज की परेशानी आपको कभी नहीं होगी, इस बात की गारंटी मैं यहाँ लिख के दूंगा। तो चलिए आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट चलते हैं टॉपिक के ऊपर कि कैसे कब्ज होता है और कैसे इसको ठीक किया जाए, बच्चों में अगर है तो इसको कैसे ठीक किया जाए। तो सुनिए, सबसे पहले कब्ज होने का कारण सिर्फ है आप और आप, क्योंकि पहले तो ये बूढ़े लोगों में होता था तो मान सकते थे, लेकिन अब जवान में होने का ये कारण है क्योंकि बाहर का ऑयली फूड बहुत खा रहे हैं, जो आपके इंटेस्टाइन में जाके बहुत दिक्कत कर रहा है, जो सही से पचा नहीं पा रहा है। इस कारण आपका जो भी जो मूत्र है वो निकल नहीं पा रहा है अच्छे से, जिसके कारण आपको कब्ज का प्रॉब्लम बना हुआ है। तो मेरी बात मानिए, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, कोशिश करें आप कम से कम खाएं ऑयली फूड। इसलिए मैं मना कर रहा हूँ क्योंकि ऑयली फूड बहुत नुकसान कर सकता है भाई, क्योंकि आप मेरे सब्सक्राइबर हो, आप मेरे सब चीज़ हो, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप अपना ऑयली फूड खाना बंद कर दीजिए, यही आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि ऑयली फूड बहुत आपको नुकसान करेगा, पहली बात। दूसरी बात, पानी आप कम पी रहे हैं, पानी में ज़्यादा आप जोर लगाएं। पानी अगर आप कम पीजिएगा तो पानी आपको बहुत ही फ़ायदा देता है। पानी आपका जो भी मूत्र है उसको अच्छे से इंटेस्टाइन में लार्ज बड़ी आंतों तक जाने में मदद करता है, जिससे आपका पेट अच्छे से क्लियर होगा। इसीलिए पानी कोशिश करें कम से कम पाँच से छः लीटर ज़रूर पिएं आप। दो बात हो गया। तीसरी बात, आप थोड़ा सा खाने के बाद थोड़ा सा टहल लिया करें। टहलने से ये होगा जो भी आपका खाना है वो अच्छे से पच जाएगा। खाने के तुरंत बाद नहीं टहलना है आपको, खा लें, पाँच मिनट बैठ जाएं, फिर उसके बाद टहलें। पाँच मिनट दस मिनट का नॉर्मल से एक वॉक ले लें, जैसे आपका खाना पच जाएगा, एक नॉर्मल ढकार आ जाएगा। बस यही आपको तीन चीज़ करना है। अब मान लीजिए भैया हमको प्रॉब्लम हो चुका है, कैसे ठीक होगा? ठीक करने का मैं आपको जो उपाय बता रहा हूँ उसी उपाय को करना है और उससे ज़्यादा कहीं नहीं जाना है। सुनिए लास्ट तक देखिएगा, पक्का बता रहा हूँ इलाज होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक होगा। आपको क्या करना है, डल्कोफ्लेक्स की दो गोली ले लेनी है, यहाँ पे दिख रहा होगा। बच्चों लोग को ये गोली नहीं देनी है, बच्चों लोग के लिए मैं अलग से बताऊंगा, बड़े लोग के लिए सिर्फ दो गोली ले लेनी है ये डल्कोफ्लेक्स की, यहाँ पे लिखा हुआ है। उसको आपको रात में सोते टाइम गर्म दूध के साथ, गर्म पानी के साथ आपको रात में दोनों गोली खा लेनी है। बस एक ही दिन खानी है, फिर उसके बाद कभी उसको जीवन में यूज नहीं करना है। ठीक है, इतना समझ में आ गया आपको? चलिए फिर उसके बाद क्या होगा, जो आपका जल डल्कोफ्लेक्स है वो उसमें बिकासडोइल मिला हुआ रहता है, जो आपके इंटेस्टाइन में बड़ी आंतों में जाके उसको मतलब जो भी उसका कड़ापन हो गया आपका, जो भी लैट्रिन का, उसको ठीक कर देगा, पतला करके उसको निकाल देगा, पेट साफ हो गया। अब मेरे को Gas है भैया, कैसे ठीक होगा? Gas का पेंटोजेम डी एस आर आता है गल्फा कंपनी का, यहाँ पे मैं लगा भी दूंगा अगर देखूंगा तो। आप क्या करें कि उसको सुबह में खाली पेट खाएं, सिर्फ खाली पेट आपको एक गोली खाना है डेली, कम से कम सात दिन खाना है Gas का दवा, जिससे आपकी Gas की प्रॉब्लम, कब्ज की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और आप एक नॉर्मल ज़िंदगी जी पाएंगे, जिससे आपको कोई परेशानी होगी नहीं। तो मैंने अभी तक जो आपको बताया इतना बस अगर आप कर लेते हैं तो मैं गारंटी यहाँ पे लिखूंगा भी कि आपका ठीक हो जाएगा हंड्रेड एंड टेन परसेंट। अगर नहीं ठीक होगा तो अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा हमको। चलिए पहला टॉपिक खत्म करते हैं।
टॉपिक।
बच्चों को कब्ज है, एक साल का बच्चा, दो साल का बच्चा, पाँच साल तक के बच्चों तक के लिए, उनको कब्ज के लिए कभी भी डल्कोफ्लेक्स, Gas, ये सब का कोई दवा नहीं देने का जरूरत है। उनको जब भी लैट्रिन वैट्रिन का नहीं होता है उनको, तो क्या करें कि आप उनको नियोपेप्टिन सिरप आती है, नियोपेप्टिन सिरप दे सकते हैं, एक चम्मच सुबह और रात, बस इतना ही करना है। उनको लैट्रिन की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी, कब्ज की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। और हाँ, पानी उन बच्चों को भी दें, जितना हो सके उतना दें, कोशिश करें कि उनको भी परेशानी कभी ना हो। और ऐसे ही वीडियो अगर आप चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में हमको बोल दें, मैं वैसे ही टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा और ऐसे ही हमको सपोर्ट करते रहे। अभी तक आपने इस रील्स को, वीडियो को देखा है तो आपका प्रॉब्लम अगर आपने ऐसा कर लिया भाई, तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूँ कि ख़त्म हो जाएगा प्रॉब्लम। तो जाइए ट्राई कीजिए और हमको एक सब्सक्राइब और एक लाइक करके मेरा मोटिवेशन ऐसे ही बढ़ाइए। धन्यवाद।